इस समय सनी देओल की फिल्म gadar 2 को लेकर काफी बज़ देखने को मिल रहा है। इस फिल्म की बज़ को देखने के बाद रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल की रिलीज डेट को पोस्टपोन कर दिया गया है। इसी बीच फिल्म gadar 2 में बॉलीवुड के वर्सेटाइल एक्टर nana patekar की भी एंट्री हो गई है। इस फिल्म में nana patekar की दमदार आवाज सुनने को मिलेगी। फिल्म में नाना gadar 2 को अपनी आवाज से इंट्रोड्यूस करते हुए नजर आएंगे। इस बात की जानकारी फिल्म के डायरेक्टर अनिल शर्मा ने दी है। अनिल ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से ट्वीट करते हुए लिखा है कि कुछ लम्हे कीमती होते हैं, ऐसा ही है ये लम्हा। धन्यवाद nana patekar जी, मैं आप जैसे लीजेंड के साथ काम करके अभिभूत हूँ। हैशटैग gadar 2 के लिए आपका प्यार और आपकी आवाज अतुलनीय है। धन्यवाद। आगे इसी ट्वीट में अनिल ने बताया है कि गदर वन के रिलीज पर भी नाना ने इस फिल्म को सपोर्ट किया था। अनिल ने आगे अपने ट्वीट में लिखा है कि मुझे याद है कि आपने मुझे गदर वन के रिलीज से पहले कहा था कि यह फिल्म ब्लॉकबस्टर होगी। इस बार भी आपने प्यार दिखाया है। ओपनिंग देखी, गाने झूम झूम और मैं निकला को देखा, उत्कर्ष को गले लगाया, सनी देओल की बहुत तारीफ की। भगवान की इच्छा से कहानी फिर दोहराई जाएगी। इस बार भी लोगों का खूब प्यार मिलेगा। ये खबर पाकर फैंस भी अब gadar 2 को लेकर काफी ज्यादा उत्साहित हो गए हैं। बता दें कि गदर वन में दिवंगत अभिनेता ओमपुरी ने फिल्म के लिए अपनी आवाज दी थी। फिल्म में nana patekar की आवाज को सुनना काफी मजेदार अनुभव होगा। फिल्म gadar 2 में अमीषा पटेल, सनी देओल और utkarsh sharma वापसी करते हुए नजर आएंगे। इस फिल्म में साल उन्नीस सौ चौहत्तर में भारत और पाकिस्तान के संबंधों की कहानी को दिखाया जाएगा। यह फिल्म इसी साल ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस को सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। For more videos subscribe Lehren.